Hello students, welcome to all RNCC nursing coaching platform. स्वागत आप सभी का आरएनसीसी के इस यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा इंफॉर्मेशन और kgmu examstrategy का वीडियो रहेगा, जिसमें हम बात करने वाले हैं सबसे पहले तो Admit Card का। बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे, सर आप हमें बताएं कि ये Admit Card कब आएगा, अभी तक क्यों नहीं आया, है ना। बिल्कुल, लेकिन Admit Card अभी नहीं रिलीज हुआ है, लेकिन आप सभी के लिए मैसेजेज, आप सभी के लिए ईमेल जरूर आ चुके हैं। आपका सेंटर आपको बता दिया गया है ताकि आप अपना टिकट जो है, जाने का टिकट वहां पे कंफर्म कर सकें, है ना। तो सबका सेंटर तो आ चुका है, लेकिन Admit Card आपका within two to three days release हो सकता है, ध्यान रखिएगा। आज भी हो सकता है, लेकिन आने वाले दो से तीन दिन में आप सभी का Admit Card भी जनरेट हो जाएगा, ध्यान रखें, ठीक है ना। तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप सभी को बस अपना जो स्टडी है वो सही तरीके से कंटिन्यू करना है। जो भी सब्जेक्ट्स आपके रह गए हैं उनको सही तरीके से कंटिन्यू करें और बढ़िया तरीके की प्रिपरेशन रखें, है ना। तो दो से तीन दिन में आपका Admit Card जनरेट हो जाएगा। ओके, अब अपन बात करते हैं सर, ये अब की बार जो एग्जाम होने वाला है वो एग्जाम होगा कैसा, ऑफलाइन एग्जाम। और इस ऑफलाइन एग्जाम में आपको क्या मिलने वाली है सर, ओएमआर सीट मिलने वाली है और ओएमआर सीट पे आपको एग्जाम देना है। तो अपने को कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना रहेगा, कैसे अटेंडिंग करनी है और कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहेंगे अकॉर्डिंग टू कैटेगरी, तो इस पे अपन पूरी बात करते हैं, है ना। बहुत बढ़िया और बहुत ही इंफॉर्मेशन का वीडियो रहेगा और जो बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करके जाएंगे तो वास्तव में बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, ध्यान रखिएगा। तो अपन शुरू करते हैं कि अपने को ओएमआर जो मिलेगा उस ओएमआर को कैसे सही तरीके से मैनेज करके इस एग्जाम्स को देना रहेगा। तो देखिएगा आपके सामने ओएमआर सीट रहेगा इस तरीके से। और सबसे देखो क्या गलती नहीं करनी है ये जरूर ध्यान रखें। ऑफलाइन एग्जाम्स हैं, अभी आपने कई सारे एग्जाम्स ऑनलाइन दिए हैं, तो अब ऑफलाइन एग्जाम्स में आपको कौन कौन सी गलतियां नहीं करनी है ये भी ध्यान रखें। तो देखो कई सारी एग्जाम्स में आपने भी कई बार, पहली बार जब ओएमआर का एग्जाम दिया था तो आपने कई सारे मिस्टेक्स कर दी थी, तो वो सारी मिस्टेक्स इसमें नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले तो मिस्टेक्स नहीं करने के लिए आपको क्या करना है, बिल्कुल अपने आप को कॉन्फिडेंस में रखना है सही तरीके से, है ना। बिल्कुल, तो कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा तो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से रहेगी, बिना टेंशन के एग्जाम देना है। तो देखो यहाँ पे मोस्टली ओएमआर जो रहता है उसमें नेम वगैरह कैपिटल लेटर्स में, उसके अलावा भी यहाँ पे कुछ कॉलम्स होते हैं, वैसा सब कुछ फिल करके आपको रख देना है। जैसे ही पेपर आपके पास में आता है, अब देखो ये तो बेसिक है जिसको सबको पता है कि बेसिक ओएमआर फिल अपने को कैसे करना रहता है, है ना, वो सबको पता रहता है। लेकिन जैसे ही पेपर हमारे पास में आता है, पेपर आने के बाद में जब आपको ओएमआर कैसे फिल करना है, क्योंकि देखो मिस्टेक्स क्या होती है मैं आपको बताता हूं ओएमआर के साथ में। ओएमआर के साथ में होने वाली जो मिस्टेक्स है वो उसके बारे में अपन बात करते हैं। मिस्टेक्स ये होती हैं, कुछ बच्चे क्या करते हैं, जैसे पूरा पेपर फर्स्ट शिफ्ट में करते हैं ना, पूरा पेपर यानी फर्स्ट शिफ्ट का मतलब है कि एक बार में ही वो पूरा पेपर करते हैं। जैसे उन्होंने यहाँ पे हंड्रेड एमसीक्यू थे, यानी कि 80 टू 90 तक उन्होंने क्वेश्चन कर दिए, फिर वो बैठते हैं ओएमआर सीट को भरने। ये सबसे गलत तरीका है, ध्यान रखिएगा। ये सबसे गलत तरीका है कि एक बार में सारे बुकलेट के पेपर किए उसके बाद में ओएमआर भरना, ये सबसे रॉन्ग मेथड है, ध्यान रखिएगा। इसमें क्या होता है, बिल्कुल इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो होती है वो ये होती है टाइम का। बिल्कुल आपका टाइम निकल जाता है और आप पूरे के पूरे ओएमआर, आपने क्वेश्चंस बुकलेट के अंदर सब कुछ सही कर रखा है, लेकिन आपने क्वेश्चंस को यहाँ पे, सॉरी, आपने ऑप्शंस को आप ओएमआर सीट में पूरा नहीं फिल कर पाते टाइम की वजह से, तो ये टाइम मैनेजमेंट अच्छे से नहीं रहता, इसलिए ऐसी गलती नहीं करनी, ध्यान रखिएगा कि अपन पूरा बुकलेट करके फिर ओएमआर फिल करें, ये तो सबसे रॉन्ग रहेगा, ध्यान रखिएगा, इसको ऐसी गलती नहीं करनी, ध्यान रखें, है ना। अब देखो कैसे करना रहेगा ओएमआर के एग्जाम्स में, थोड़ा स्पेशल तरीके से आपको ध्यान रखना होता है। दूसरी मिस्टेक्स जो होती है कि अपन ओएमआर का जो मोस्टली जहां अपने को गोला बनाना होता है वो गोला अपन दूसरे में भर देते हैं, है ना। दूसरी मिस्टेक्स ये होती है, जैसे आपको फर्स्ट ऑप्शन में यहाँ पे थर्ड पे गोला बनाना है, चलो आपने बनाया, है ना, सेकंड में यहाँ पे आपको सेकंड पे बनाना था लेकिन आपने इसको थर्ड में बना दिया, तो इसलिए क्या है यहाँ पे बहुत ज्यादा बल्क के क्वेश्चंस नहीं करके आपको शॉर्टली शॉर्टली यहाँ पे टेन टेन एमसीक्यूज करके आपको क्या करना है, इस तरीके से बेस्ट स्ट्रेटजी के साथ में आप इसको सही कर सकते हैं। अब देखो क्वेश्चन वैसे ही करने हैं जैसे आप ऑनलाइन में करते थे, है ना। ऑनलाइन में कैसे करते थे सर, बिल्कुल अपन एक तो फर्स्ट शिफ्ट चलाते हैं कि जो क्वेश्चन आ रहा है वो करते रहना है, है ना, और जो नहीं आ रहा है उसको छोड़ते रहना है, क्योंकि देखो इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, ध्यान रखिएगा। नेगेटिव कितना है, 0.33 इसमें नेगेटिव है, तो इसलिए जो क्वेश्चन आ रहा है वो पहले करते रहिए, जो नहीं आ रहा है उसको छोड़ते चलिए, है ना। अब इसमें मैंने क्या किया, टेन टेन एमसीक्यूज का मोस्टली यहाँ जो बॉक्स रहेगा आपके सामने, मोस्टली चांस है कि वो टेन टेन का रहे, जैसे ये सेक्शन ए दिया रखा है उसी तरीके से, है ना। तो टेन एमसीक्यूज आपने किए और टेन का गोला बना लिया, ठीक है ना, यानी कि आंसर फिल कर दिए। ये सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी होती है, ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात होती है, मैंने बताया कि जब आप शिफ्ट में, यानी कि फर्स्ट शिफ्ट का मतलब होता है कि एमसीक्यूज, जैसे आपको पहला आ रहा है, दूसरा आपने किया, तीसरा आपने किया, फोर्थ वन किया, फिफ्थ वन आपको नहीं आ रहा है, आपने छोड़ दिया, तो छोड़ दिया तो गोला भी वहां पे छोड़ा हुआ है, ध्यान रखिएगा। फिर सिक्स सेवन एट नाइन टेन इस तरीके से, है ना। अब देखो क्या होता है, अब यहाँ पे टेन एमसीक्यूज किए, अब यहाँ पे आप उनके आंसर्स अपने यहीं पे फिल कर दो, यहीं पे उनके आंसर्स फिल कर दो, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये जो है जो आपने आए हैं वो तो पक्के कर ही लिए है, ध्यान रखिएगा, और जो नहीं है वो बुकलेट में आंसर वहां पे लगाओ। जो बुकलेट आपको दे रखी है क्वेश्चंस वाली, उस बुकलेट के अंदर आप टिक लगा सकते हो कि कौन सा आपने किया है, कौन सा आपने छोड़ा है, है ना, क्योंकि ओएमआर के साथ में नहीं करना है ऐसा, ऐसा बुकलेट में करना है, ध्यान रखिएगा कि कौन सा किया है कौन सा छोड़ा है। तो टेन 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 का जो ऑप्शन है ये सबसे बढ़िया रहेगा।
कि टेन एमसीक्यूज किया और टेन में आपने मार्किंग कर दी, यानी टेन में गोले लगा लिए। ये सबसे बेस्ट रहेगा, ध्यान रखें, है ना। ओके, इससे क्या होता है, इससे ये जो आप यहाँ पे कर रहे थे कि पूरा करने के बाद में बहुत सारे स्टूडेंट के साथ में ऐसा होता है कि वो पूरा वो पूरा जो ओएमआर सीट अच्छे से फिल नहीं कर पाते, ध्यान रखिएगा। तो ये प्रॉब्लम वहां से आपकी हट जाएगी, इसलिए टेन एमसीक्यूज करो और टेन क्या बना लो, वहां पे गोले बना लो आंसर्स के, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ओके, और यहाँ पे देखो ये भी पूरा कहा गया कि गोला भी पूरा बनाना है, ऐसा नहीं कि आधा अधूरा बना के छोड़ दो, इंस्ट्रक्शंस अच्छे से पढ़ने हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ओके, अब नेगेटिव मार्किंग का ध्यान रखते हुए आपको क्वेश्चन सारे करने हैं। जो क्वेश्चंस बिल्कुल नया है, आपको नहीं आ रहा है, आपको नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। स्पेशल बात है क्योंकि क्वेश्चंस नेगेटिव मार्किंग वाले हैं तो नेगेटिव मार्किंग का स्पेशल ध्यान रखना, और नेगेटिव भी ज़्यादा है, यानी कि आप कितने, आप यहाँ पे जैसे तीन क्वेश्चंस रॉन्ग कर देते हैं, है ना, तो आपका मोस्टली अपन कह सकते हैं कि एक मार्क्स है वो अच्छे तरीके से डिडक्ट हो जाएगा। तो इसलिए नेगेटिव मार्किंग ज़्यादा है, इसलिए नेगेटिव मार्किंग का स्पेशली ध्यान रखें और बढ़िया तरीके से अपना पेपर करें। अब देखो ये तो हो गई बेसिकली कैसे फिल करना रहेगा। मोस्टली मैंने जो टेन टेन का पार्टिसिप पार्टीशन करके बोला है वो एक बेस्ट स्ट्रेटजी है, जो आपको ठीक लगे तो बहुत बढ़िया बात है। अब देखो ये तो एक एक बात हो गई। अब देखो नेक्स्ट की असर अटेंडिंग कितना करना है, है ना, कितना अटेंडिंग हम कर सकते हैं। देखो हंड्रेड एमसीक्यूज आपके पास में रहेंगे, हंड्रेड एमसीक्यूज, और इन हंड्रेड एमसीक्यूज के अंदर कितना कितना क्या है, सिक्सटी तो नर्सिंग का है, याद रखिएगा मैक्सिमम अटेम्प्टिंग, है ना, मैक्सिमम अटेम्प्टिंग आप यहां रख सकते हैं, ध्यान रखिएगा। नर्सिंग में आपने बहुत कुछ पढ़ा हुआ है तो मैक्सिमम अटेम्प्टिंग यहां रहेगी। उसके बाद में टेन जीके रहेगा, टेन आपका इंग्लिश रहेगा, टेन आपका हिंदी रहेगा और टेन जो है आपका जनरल सॉरी रीजनिंग रहेगा, ध्यान रखें, है ना। ओके, तो ये सारे सब कुछ रहने वाले हैं। अब यहाँ 60 में आप मैक्सिमम अटेम्प्टिंग कर सकते हैं, यानी 60 के क्वेश्चंस हैं, इनमें से आप 50 प्लस क्वेश्चंस भी कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा, यानी आप 55 तक भी जा सकते हैं। फोर टू फाइव क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो मोस्टली आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, उनको नहीं करना है, है ना। जो नए क्वेश्चंस है बिल्कुल भी आंसर नहीं आ रहा है उसको छोड़ देना है। तो 50 प्लस क्वेश्चंस ये कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। उसके बाद में इसमें जीके, इंग्लिश, हिंदी और रीजनिंग, बिल्कुल जो क्वेश्चन आपको आए वही करना है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपका जैसा इन सब्जेक्ट्स के अंदर लेवल है वैसा ही दूसरे स्टूडेंट्स का है, ध्यान रखिएगा। किसी ने कोई बड़ी महारत हासिल नहीं कर रखी है इनके अंदर, है ना। तो बिल्कुल जो क्वेश्चन आपको इनमें से आए वही करना है। हो सकता है जीके में से आपको चार क्वेश्चन आए तो चार ही कीजिए, इंग्लिश में से आपको फाइव आए तो फाइव ही कीजिए, हिंदी में आपको सिक्स आए तो सिक्स ही कीजिए, रीजनिंग में आपको तीन क्वेश्चन आए तो तीन ही कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, बिल्कुल। लेकिन जो क्वेश्चन आए वही करना है, टप्पा नहीं लगाना, ध्यान रखिएगा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग का स्पेशल ध्यान रखना है, जीरो पॉइंट थ्री थ्री नेगेटिव है, है ना। ओके, तो इस तरीके से आप जो है अपना अटेंडिंग कितना रख सकते हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूं। यहाँ पे जनरल कैंडिडेट्स के लिए स्पेशली बताना चाहता हूं कि वो जो अपना अटेम्प्टिंग है वो यहाँ पे 75 टू 80 के आसपास रख सकते हैं, ध्यान रखिएगा। देखो क्योंकि इंग्लिश, जीके, रीजनिंग सब कुछ है और इन सब की वजह से यहाँ मैं आपको अटेम्प्टिंग इतना कम बता रहा हूँ, है ना। लेकिन आपको बिल्कुल आपको लगता है कि पेपर का लेवल ईजी है, है ना, ईजी लेवल है, तब आप यहाँ पे 90 तक भी जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। डिपेंड करेगा पेपर का लेवल कैसा है, आपकी तैयारी कैसी है, है ना। ओके, तो अच्छे, अच्छा कॉन्फिडेंस है तो 90 तक जा सकते हैं। 10% मोस्टली ऐसा होता है कि जो क्वेश्चंस है वो मोस्टली हर एग्जाम्स में छोड़ने लायक ही होते हैं, है ना। तो जनरल कैंडिडेट्स मोस्टली आपको लगता है थोड़ा अच्छे लेवल का पेपर है और रीजनिंग, इंग्लिश, ये जीके सब कुछ टफ है, तब आप 75 टू 80 के आसपास रह सकते हैं, नहीं तो आप 90 तक भी जा सकते हैं अगर इजी लेवल है तो। बात करते हैं ओबीसी का। ओबीसी ईडब्ल्यूएस को कहां तक जाना चाहिए, तो बिल्कुल वही है, 70 टू 80 के बीच में आप भी रह सकते हैं। अगर पेपर का लेवल अच्छा है तो आप भी 85 टू 90 तक जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ओके, बात करते हैं सर एस टी एस सी को कितना करना चाहिए। बेसिकली आपको 65 से नीचे तो आना ही नहीं है, ध्यान रखिएगा, है ना, सॉरी 60 से नीचे नहीं आना है। बाकी आप यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि 60 से लेके 75 के बीच में कितना भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप 80 भी कर सकते हैं, 85 भी कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन योर लेवल्स आप कितना कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग वहां पे पेपर को कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मिनिमम अपन कह सकते हैं कि तो 60 से कम तो किसी को करने नहीं है, है ना, बिल्कुल, क्योंकि आप देख सकते हैं इतने से कम मेरिट मोस्टली नहीं रहने वाली, ध्यान रखिएगा, है ना। ओके, तो कम से कम 60 तो करेंगे तभी तो यहाँ पे आपका मोस्टली कह सकते हैं कि अच्छे से मेरिट बन पाएगा बाकी स्टूडेंट्स के साथ में, ठीक है ना। तो ये मोस्टली बेसिक है जो हमारी तरफ से हर बार बताया जाता है स्टूडेंट्स को कि कितना कितना क्या अटेम्प्टिंग करना रहेगा और कौन से कौन से सब्जेक्ट्स को कितना कैसे करना है। तो जो क्वेश्चंस बिल्कुल नया है, नहीं आ रहा है आपको, बिल्कुल उसको छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और मैक्सिमम अटेम्प्टिंग है वो नर्सिंग में रखना है, क्योंकि आपका जो सिलेबस है वो बहुत अच्छे से कवर कौन सा है, नर्सिंग है, तो ज़्यादा फोकस आपका नर्सिंग पे रहना चाहिए। मैक्सिमम अटेम्प्टिंग आपकी नर्सिंग की रहनी चाहिए। अदर सब्जेक्ट्स में से जो क्वेश्चन आए वही करना है, इसके अलावा टप्पा नहीं लगाना है, ये जरूर ध्यान रखें, ठीक है। चलेगा, बहुत बढ़िया।
उसके बाद में यह मत सोचो कि मुझसे नहीं हो पाएगा, बल्कि यह सोचो कि मेरे अलावा कौन कर पाएगा। बिल्कुल अपना कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे रखिएगा। ये जो सीढ़ी है ना, ये सीढ़ी कहाँ जा रही है? बिल्कुल ये सीढ़ी आपके उस एग्जाम्स के, उस KGMU के जॉब्स के लिए है, ध्यान रखिएगा, जो आपको KGMU के अंदर ले जाने वाली, ध्यान रखिएगा। तो यह मत सोचो कि मुझसे नहीं हो पाएगा, बल्कि यह सोचो कि मेरे अलावा कौन कर पाएगा। बिल्कुल हर उस नेगेटिविटी को साइड में कर दीजिए, अपना दिमाग पॉजिटिव रखिए। आपने मेहनत की है, बिल्कुल आपने बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की है, ये एग्जाम आपके लिए है, ये दिन आपके लिए होगा और बिल्कुल इस दिन आप ये गवर्नमेंट जॉब अचीव करने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। तो इसी आत्मविश्वास के साथ में एग्जाम हॉल में जाइएगा कि मैं, मैं आज बेस्ट करके आऊंगा, मैंने जो इतने दिन मेहनत कर रखी है आज उसका परिणाम होने वाला है, ध्यान रखिएगा। आज उसका क्या है, एग्जाम है और मैं बहुत बेस्ट करके आऊंगा मेरा, है ना। बढ़ते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे, हम हिम्मत ना हारेंगे, धुन मंजिल को पाने की है, मंजिल पाकर मानेंगे। बिल्कुल ये जो धुन आपकी मंजिल को पाने की है, है ना, तो मंजिल पाके ही मानोगे, ध्यान रखिएगा। जो पागल हो रखे हैं, जो लगे हुए हैं कि सर इस बार गवर्नमेंट जॉब लेनी है, वो जरूर लेके मानेंगे, ध्यान रखिएगा। तो बिल्कुल अपना आत्मविश्वास, अपना कॉन्फिडेंस चरम पे रखिएगा। शानदार तरीके का एग्जाम आप सभी के लिए वेट करेगा। <clears throat> नेक्स्ट, अभी भी फोर टू फाइव डेज आप सभी के लिए बाकी है। कई सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ में मॉडल टेस्ट पेपर के साथ में जुड़े हुए हैं, जो तीन चार महीने से कंटिन्यूअसली एग्जाम्स दे रहे हैं, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं, बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस भी उन्होंने बूस्ट किया है। तो बिल्कुल और भी अगर कोई स्टूडेंट्स हमारे साथ में इन मॉडल टेस्ट पेपर को एक्सेस करना चाहता है, इन डेज के अंदर वो शानदार तरीके से कुछ वास्तव में समराइज करना चाहता है कंटेंट को, तो ये मॉडल टेस्ट पेपर आप सभी का वेट कर रहे हैं। बिल्कुल model test test paper total 60 model test paper है, ध्यान रखिएगा, जिसको आप बहुत अच्छे तरीके से, अगर आपके पास में पूरा समय नहीं है फिर भी आप उसको फटाफट फटाफट से देख के सॉल्यूशंस, बिल्कुल व्यू सॉल्यूशंस देख के सारे क्वेश्चन को एक्सेस कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो 60 मॉडल टेस्ट पेपर्स KGMU के, बिल्कुल जिसमें आपको वही पैटर्न मिलेगा, ध्यान रखिएगा, 60 नर्सिंग और 10 10 10 करके अदर सब्जेक्ट्स का वही पूरा का पूरा पैटर्न है 60 मॉडल टेस्ट पेपर से, और बहुत शानदार कंटेंट, बिल्कुल ऐसा शानदार कंटेंट कि कई सारे क्वेश्चंस आपको डायरेक्टली वहां मिल जाएंगे। बिल्कुल आप लोगों ने रिव्यू देखा होगा हमारे आरएमएल सेलेक्टेड कैंडिडेट्स का, एजीपीजीआई कैंडिडेट्स का, जिन्होंने बताया कि सर डायरेक्ट क्वेश्चन बने हैं हमारी टेस्ट सीरीज से, है ना। तो बिल्कुल एक शानदार कंटेंट को मिस नहीं करें। और जिनके पास में नहीं है ये मॉडल टेस्ट पेपर, हमारा RNCC nursing coaching application download करके आप ये सारे मॉडल टेस्ट पेपर्स को देख सकते हैं और बिल्कुल अच्छे तरीके से एग्जाम्स के लिए अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा अच्छे से बूस्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। ओके, बहुत बढ़िया से अच्छे तरीके से पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में एग्जाम दीजिएगा और बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को आपके इस एग्जाम के लिए और आपके अपकमिंग रिजल्ट्स के लिए। Thank you, thank you so much all.